वाई हिटलर दिन्ट इन्वेट स्विजिलेंड? वेलकम तु स्टटी आएक्यू मेरा नाम है आदेश जिंग दोस्तों 1939 से 1945 के बीच में लड़ा गया Second World War Human History का सबसे Devastating War माना जाता है इस War में लगभग 4 करोड लाइवस लॉस्ट हुई थी जिसमें Soldiers और Civilians तोनों शामिल थे War के कारण यॉरप, North Africa और East Asia में बड़े पैमाने पर Death and Destruction देखा गया जर्मनी के चांसलर Adolf Hitler को Second World War का जिमेदार ठहराया जाता है 1939 में Hitler की नाजजी आर्मी ने पोलिन पर अटाक कर दिया पोलिन पर Germans के अटाक के अगेंस्ट France और Britain ने Germany पर War डिकलेर कर दिया और यहीं से Second World War की शुरुआ थुई Second World War Axis Powers और Allied Powers के बीच में रड़ा गया जहां Axis Powers में Germany, Italy और Japan शामिल थे वहीं Allied Powers में UK, France, Russia और US थे Second World War के दोरान Hitler की आमी ने यॉरप के कई रीजन्स को अपने कबजे में ले लिया था 1942 में जब Nazism अपने पीक पर था तो West में France से लेकर East में Russia तक और North में Finland से लेकर South में Bulgaria तक का रीजन उसके कबजे में था हानाकि Second World War से जुड़ा एक interesting fact ये भी है कि Switzerland, जो कि Germany के बिलकुल adjacent South में located था, उसको Hitler ने कभी invade नहीं किया वैसे Hitler ने Switzerland को occupy करने के लिए 1942 में ही एक top secret plan बनाया था, जिसे Operation Tannebaum या Operation Christmas Tree का नाम दिया जाता है, लेकिन फिर भी Switzerland पर कभी attack नहीं किया गया, ये बड़ी ही surprising बात है, क्यूंकि Hitler ने कई दफ़ा Switzerland के प्रती अपनी नफरत जाहिर की थी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम World War 2 से जुड़े इसी interesting fact पर नज़र डालेंगे और Second World War के उन circumstances को समझेंगे, जिनका फाइदा उठाकर Switzerland नाजी invasion से बच गया, आईए पहले Switzerland के बारे में थोड़ा जान लेते हैं Background दोस्तों, Switzerland, Alps की पहाड़ियों के बीच located एक छोटा और खूपसूर अदेश है जोकि Germany, France और Italy से घिरा हुआ है Switzerland decentralized democracy या विकेंदरित लोकतंत्र था इसके साथ ही Switzerland एक multilingual या बहु भाशिक और multi-ethnic या बहु जाती अदेश भी था World War के पहले ही Switzerland ने अपने आपको permanent neutral country घोशित कर लिया था अर्थाद उसने घोशित किया कि war के स्थिति में Switzerland किसी भी group के side से participate नहीं करेगा अगर Nazi perspective से देखे तो Switzerland economically और strategically important था Switzerland पर कबजा कर लेने से Germany का Italy से direct link establish हो सकता था जो कि Germany के side से second world war लड रही थी और फिर Switzerland Hitler के एक greater German state के सपने का important link भी था Hitler ने Switzerland पर attack क्यों नहीं किया इसको जानने से पहले आईए देखते हैं कि आखर Switzerland और Nazi जर्मनी के बीच क्या संबंद थे Switzerland and Nazis दोस्तों जैसा कि पहले बताया गया है Switzerland ने खुद को permanent neutral देश घोशित कर लिया था और war शुरू होने से पहले Hitler ने भी Switzerland को non-aggression के assurances दे दिये थे February 1937 में Swiss Federal Councilor Edmund Schulters को address करते हुए Hitler ने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए वो Switzerland की अखंड़ता और neutrality की respect करेंगे लेकिन इसके बावजूद Swiss people Germans को trust नहीं करते थे ऐसा इसलिए क्यूंकि Swiss लोग जानते थे कि Hitler को trust नहीं किया जा सकता इसका जीता जाकता हो धारन Hitler ने खुद पेश किया जब आगे चल कर उसने कई और non-aggression pacts ब्रेक किये Nazis ने USSR के साथ 1939 में ही Molotov-Ribbentrop Peace Agreement साइन किया लेकिन 1942 में इस Peace Agreement को तोड़ते हुए Hitler ने USSR को invade कर दिया इसके अलावा Germans ने Denmark और Norway जैसे देशों के साथ भी Peace Agreement साइन किये जिन्हें violate करके Germany ने उन पर भी attack किया तो hindsight में देखा जाए तो Nazi Germany को trust नहीं करना Switzerland के लिए सही decision था Switzerland के suspicions के और भी कही कारण थे इन में एक बड़ा कारण था Switzerland के प्रती German leaders का attitude June 1941 में Mussolini के साथ meeting में Hitler ने कहा था कि Switzerland में world के सबसे disgusting citizens रहते हैं और वहां का political system सबसे ज्यादा घटिया है उसने Swiss लोगों को Germans का enemy बता दिया August 1942 में Hitler ने कहा था कि Switzerland यौरोप के उपर एक काला धबबा है जिसे मिटाना जरूरी है असल में Hitler को Switzerland के multilingual, multi-ethnic society और decentralized democracy से नफरत थी Hitler का मानना था कि Switzerland में रह रहे सभी German speakers को Germany के साथ unite हो जाना चाहिए और बाकियों को Switzerland से भगा देना चाहिए नाजी पार्टी की political ideology की अगर बात करें तो Switzerland नाजी greater Germany का हिस्सा था जिसमें Holland, Belgium, Austria, Hungary, Poland, Czechoslovakia जैसे देश भी शामिल थे अथे ये बात clear थे कि नाजी पार्टी independent Switzerland को respect नहीं करती थी और Switzerland को हधियाने के सही मौके की तलाश में थी इसलिए स्विस लोगों ने हिटलर के किसी भी possible invasion से निपटने का plan तयार कर लिया चलिए देखते हैं इस plan के बारे में स्विस plan to tackle Hitler and Nazi Germany हिटलर ने जब Treaty of Versaic को तोड़ कर 1936 में Rheinland पर कबजा किया तब से ही Switzerland ने हिटलर के खिलाफ war operations शुरू कर दिये थे आमी और ammunitions modernization के ऊपर expenditure तेजी से बढ़ा दिया गया 1939 में हिटलर द्वारा पोलिन पर अटैक करने के बाद Switzerland परलिमेंट ने पहली बार अपने हिस्ट्री में war preparations के लिए four star general General Guisan को अपॉइंट किया General Guisan ने German aggression से निपटने के लिए plans पर काम करना शुरू कर दिया नए recruits को आर्मी में शामिल किया गया और 60 साल तक के हर male citizen को war में participate करने के लिए तयार रहने को कहा गया German aggression से निपटने के लिए Major General Guisan ने एक elaborate plan भी तयार कर लिया था अगर Swiss Army मैदानी इलाके में German से हार जाती है तो सारी Swiss Army Alps Mountains में शरण ले लेगी Alps Mountain Ranges में अपने आप को establish करने के बाद German से गोरिला वार लड़ा जाना था Alps को base बनाने का कारण था इसकी उचाई और rough terrain जिसे पार करना Hitler की आर्मी के लिए आसान नहीं होता खेर नाजियों ने कभी अटैक ही नहीं किया इसलिए Major General कुईसान के प्लैन को कभी भी action में नहीं लाया गया पर सवाल वो भी है कि इन सब के भावजूद आखिर Hitler ने Switzerland पर अटैक क्यों नहीं किया दोस्तों इसके बीचे historians ने कई possible theories दी हैं आईए एके करके इन theories को जानते हैं और शुरू करते हैं सबसे prominent theory से जिसका संबंद France और Germany के बीच ceasefire declaration से है ceasefire between France और Nazi Germany historian Stefan Schaeffer अपनी किताब Hitler and Switzerland में कहते हैं कि Hitler द्वारा Switzerland पर अटैक ना करने के पीछे France और Britain में ceasefire का declare होना important reason था World War शुरू हो चुका था और 1940 के मे जून में France और Germany के बीच चले युद्ध में France को कड़ी शिकस्त जहलनी पड़ी थी युद्ध के शुरू होने के 6 weeks के भीतर ही France को unconditional ceasefire declare करना पड़ा France के capture होने से German army के लिए Mediterranean Sea के साथ direct link establish हो गया historians मानते हैं कि अगर France के साथ युद्ध लंबा चला होता तो शायद Nazi army Switzerland को capture कर लेती क्योंकि Switzerland को base बना कर France के southern part को attack करना ज्यादा आसान था जब France ने ceasefire declare कर दिया तो Nazi army का France में objective पूरा हो चुका था इसलिए शायद उस समय Germans ने Switzerland पर attack करना उचित नहीं समझा क्योंकि Nazi army already Europe में कई और France पर engaged थी कुछ historians का मानना है कि Switzerland के द्वारा practice की जाने वाली neutrality policy ने भी Hitler के invasion से Switzerland को बचाया आईए देखते हैं कैसे Swiss neutrality policy Switzerland actively तो Second World War में किसी भी side के साथ नहीं लड़ रहा था लेकिन उन्होंने unofficially Germans को काफी assistance प्रोवाइड किया War के टाइम Switzerland का assistance Hitler और Nazi Germany के लिए किसी वर्दान से कम नहीं था Switzerland की industries Hitler के लिए arms और ammunition manufacture करती थी कहा जाता है कि Switzerland ने Second World War के दोरान Allied powers को जितने arms और ammunition बेचे उसके comparison में 10 गुना जियादा हथियार Nazi Germany को बेचे हथियारों के अलावाद Switzerland की famous banking sector ने Hitler के war efforts में काफी मदद की Switzerland ने काफी बड़ी मात्रा में Nazi यों द्वारा occupy किये हुए countries की government securities और gold खरी दे इसे वो Switzerland की currency Swiss francs में convert कर दे थे जिससे Nazis war के लिए जरूरी सामान खरीते थे माना जाता है कि Second World War के दौरान Switzerland ने Nazi Germany के 80% gold को Swiss francs में convert किया था 1941 में USSR पर attack करने से पहले Switzerland ने Hitler को 1 billion Swiss francs का लोन भी दिया था Indirectly देखा जाए तो Switzerland एक तरह से Naziों के war को finance कर रहा था इसलिए कहा जा सकता है कि Hitler ने Dash Klein, Stuckish Lwain या The Little Poccupine जो की Switzerland को Nazi जागन में refer किया जाता था उसको अपने फाइदे के लिए छोड़ रखा था Switzerland एक neutral country की तरह नाजियों को ज्यादा फाइदा पहुँचा सकता था इसलिए उसे capture करना खुद के पैरों पर कुलाडी मारने जासा था आईए अब देखते हैं Switzerland की geography ने उसे कैसे help किया Switzerland's geography Switzerland की economic importance के अलावा इसका geographical location भी important था Switzerland Alps mountain ranges के बीच located है जिसे conquer करना आसान नहीं था कुछ extent तक major general कुईसांस सही थे Nazi आमी को difficult mountain ranges में Switzerland पर पूरी तरह से कबजा करने में काफी वक्त लग जाता वैसे कुछ historians का मानना है कि ये impossible नहीं था डेर सौ साल पहले नेपोलियन ने ये करके दिखाया था और फिर Hitler के पास तो नेपोलियन से कहीं ज्यादा advanced arms और ammunitions थे खेर, Switzerland पर कबजा करने से पहले Hitler के लिए और भी ज्यादा important strategic targets थे जिन्हें कबजा करना ज्यादा ज़रूरी था जैसे की Netherlands और Belgium दोनों countries strategically important North Sea के पास located थी और economically भी Nazi Germany के लिए crucial थी तो दोस्तों ये थी कुछ theories जो ये बताती हैं कि आखिर क्यूं Hitler ने Switzerland को invade नहीं किया